दोस्तों, क्या आप भी Tally Prime gold free में यूज़ करना चाहते हैं जिससे आप किसी भी डेट में एंट्री पास कर सकें बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के, चाहे वो तीसरी तारीख हो, चौथी तारीख हो, पाँचवीं तारीख हो, व्हाटएवर। क्या आप भी मल्टीपल बैंक्स की लिस्ट देखना चाहते हैं जिससे आपको बैंक नेम एंटर करने में दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो? एंड दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि tally में ई रिटर्न फाइल करने में दिक्कत होती है क्योंकि tally पहली, दूसरी और 31 तारीख के अलावा कोई डेट एक्सेप्ट ही नहीं करता है। बट अब नहीं। इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ कि कैसे आप tally सॉफ्टवेयर का लाइसेंस आसानी से फ्री में एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे कि आप ई रिटर्न फाइल कर सकते हैं एंड TDS की रिटर्न भी बड़े आसानी से फाइल कर सकते हैं। सो मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Aakash F1 and without any further delay let's start with the video. सबसे पहले हम गूगल में जाएंगे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे tally की वेबसाइट www.tallysolutions.com और फिर दबाएंगे हम एंटर। एंटर दबाने के बाद यहाँ पे हमें tally का होम पेज मिलेगा और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे टेक अ फ्री ट्रायल पे। और जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा फ्री ट्रायल्स की ये स्क्रीन। यहाँ पर अपनी अपनी डिटेल डाल सकते हैं, बट पहले समझ लेते हैं फीचर्स के बारे में, जैसे कि IRN क्या होता है, इनवॉइस रेफरेंस नंबर। फिर यहाँ पे बता रहा है tally हम सिंपली नेविगेट कर सकते हैं और एक नया रिफ्रेशिंग लुक है tally का। फिर यहाँ पे हमें आप फीचर्स बता रहा है tally, जैसे GST invoice बना सकते हो, प्री डिफाइंड लेजर्स है हमारे पास, आपके एरर्स को सॉल्व करता है tally, सक्सेसफुली आप ब्राउज़र में अपने डेटा को देख सकते हो, powerful report, GST filing, automatically आप रिकन्सिलेशन कर सकते हो, इन्वेंट्री रिपोर्ट्स देख सकते हो और एक नया गो टू का फीचर जिससे आप 100 से भी ज़्यादा रिपोर्ट्स देख सकते हो। प्लस यहाँ पे ये भी बता रहा है कि tally का जो लाइसेंस है उसका प्राइस है 18,000 रुपीज़, जिसमें 18% GST भी लगता है, यानी कि 3,240। तो उसका प्राइस है tally का टोटल 21,240 का। बट हम इसको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ करेंगे by clicking on this button. जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे अपनी डिटेल भरनी है। I am a business owner या फिर स्टूडेंट, जो भी आप भरना चाहें। मैं अपना नाम डाल देता हूँ, फिर अपना फ़ोन नंबर, उसके बाद अपनी email ID, then pin code. अब यहाँ पर आपको ABC type करना है और रैंडमली कोई भी कंपनी आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड then submit कर दीजिए। आफ्टर क्लिकिंग ऑन सबमिट यहाँ पर कह रहा है thanks for applying, but ज़्यादा हमें खुश होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी लाइसेंस एक्टिवेट नहीं हुआ है। अब हम यहाँ पर gmail.com पे जाएंगे और अपनी ईमेल आईडी खोलेंगे तो यहाँ इनबॉक्स पे क्लिक करते ही हमें अपडेट सेक्शन पे जाना है, जहाँ पे Tally Solutions का हमारे पास मेल आया होगा। इस मेल को खोलने के बाद हमें यहाँ पर सीरियल नंबर एक्टिवेशन की मिल चुकी है और यहाँ पे tally हमारा welcome कर रहा है और कह रहा है कि tally के अंदर आपको invoicing, accounting, inventory, banking, compliances सारे फीचर्स मिलते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ हम क्लिक करेंगे डाउनलोड के इस बटन पे, डाउनलोड it here. इस पर क्लिक करके हम tally को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका सेटअप यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। जैसे ही सेटअप डाउनलोड हो जाएगा, आप इस पर डबल क्लिक करेंगे इसको इंस्टॉल करने के लिए और यहाँ पर बटन आता है इंस्टॉल का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है।
Wait for the moment.
A few moments later.
अब यहाँ पर हम स्टार्ट Tally Prime पे क्लिक करेंगे और tally को लॉन्च करेंगे। लॉन्च करने के बाद Tally Prime का हमारा सॉफ्टवेयर इस तरीके से ओपन होता है। Then हमें यहाँ पर इस डिटेल को एक्सेप्ट करना है, जैसे कि हमारी कॉन्फ़िगरेशन जहाँ पे हमारी फाइल सेव होगी। Then click on accept button. Accept करने के बाद यहाँ पे हमें चार ऑप्शंस मिल रहे हैं, try it for free, license from network, reactivate existing license. हमें क्लिक करना है एक्टिवेट न्यू लाइसेंस पे। अब यहाँ पे हम अपना सीरियल नंबर भर देते हैं जो हमें ईमेल से मिला है। तो हम जाएंगे जीमेल पे और यहाँ पर जो हमारा सीरियल नंबर है इसको हम डबल क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। इसके बाद एक्टिवेशन की को भी कॉपी पेस्ट कर देंगे। Then हमें यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है जिस जीमेल आईडी से हमें ईमेल आया है, और यहाँ पे भी अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है जिस जीमेल आईडी में हमें मेल आया है। एंटर की प्रेस करने के बाद अब हमें यहाँ पर कह रहा है कि एक्टिवेशन का प्रोसेस बस एक स्टेप अवे है। अब हमें अनलॉक एग्जिस्टिंग लाइसेंस पे क्लिक करके अनलॉक की मिलेगी अपनी ईमेल आईडी पे। अब हम जाएंगे अपनी ईमेल आईडी पे वापस। ये tally.net की तरफ से आया है और यहाँ पर हम अपनी अनलॉक की को कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो जैसे ही हम अपनी अनलॉक की को कॉपी पेस्ट करेंगे, हुर्रे, हमारा tally का लाइसेंस एक्टिवेट हो चुका है। एंजॉय। लाइसेंस tally को खोलने के बाद अगर हमें इसकी लाइसेंस की डिटेल देखनी है तो मैं यहाँ पर F1 help, settings, license, manage license पे क्लिक करके लाइसेंस इन्फॉर्मेशन इस तरीके से देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, काफ़ी लंबे स्टेप्स हैं। हमें सिंपली यहाँ पे Tally Prime Gold के इस बटन पे क्लिक करना है, हमें लाइसेंस इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको आप लाइक करें, कमेंट करें यदि आपका कोई क्वेश्चन है या सजेशन है मेरी फ्यूचर वीडियो से रिलेटेड, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को जिससे कि नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, एंड शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ यदि आपको लगता है इससे उनकी मदद हो सकती है। My name is Akash Kuliyal and thank you so much for watching.